Chhapra में यादव और राजपूत को लेकर सोशल मीडिया पर जो कुछ हो रहा है, उस मामले में पुलिस अब ताबड़तोड़ छापेमारी कर रही है और तेरह लोगों को पुलिस ने अब तक उठा लिया है। इधर तेरह लोग यादव और राजपूत करने के चक्कर में गिरफ्तार हुए हैं, तो उधर उन लड़कों को पीटने के आरोप में पाँच लोगों की अब तक गिरफ्तारी हो चुकी है। लेकिन विजय यादव अभी फरार हैं। विजय यादव नहीं बल्कि विजय यादव के अलावा जो चार अन्य आरोपी इस वक्त पर फरार हैं, उनके घर पर भी पुलिस की टीम पहुंचती है और उनके घर पर जाकर पुलिस पोस्टर चस्पा कर देती है और पोस्टर चस्पा करके बता देती है कि अगर पुलिस के सामने तुरंत सरेंडर नहीं किया तो इनकी सारी संपत्ति की कुर्की और जब्ती हो जाएगी। इधर पुलिस अपने खुफिया तंत्र को एक्टिव कर चुकी है और खुफिया तंत्र का मतलब कि पुलिस मोबाइल नंबरों को सर्विस लांच पर लगा चुकी है, जिन मोबाइल नंबरों के जरिए पुलिस को शक है कि मुबारकपुर गांव में कुछ गड़बड़ की गई या फिर उन लोगों के मोबाइल नंबरों को सर्विलांस पर लगाया जा चुका है जो इस वक्त पर फरार चल रहे हैं और पुलिस उनको ढूंढने के लिए जगह जगह पर छापेमारी कर रही है और अपना पूरा दम लगा रही है। इधर दूसरा लड़का राहुल, जो बेंगलुरु में नौकरी करता था और अपने गांव में कुछ दिनों के लिए वापस आया था, उसके दुनिया से जाने के बाद पुलिस ने रात को ही अंतिम संस्कार भी करवा दिया है। आगे हम आपको तमाम जानकारी देंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। यह वीडियो आर्म्स कोचिंग इंस्टीट्यूट के द्वारा प्रायोजित है। अब आईआईटी, जेईई या नीट की तैयारी करना प्री फाउंडेशन लेवल से करना बहुत आसान हो चुका है, क्योंकि अब आर्म्स कोचिंग इंस्टीट्यूट यह सब कुछ करवा रहा है। क्लास सेवन से टेंथ तक के बच्चे मात्र आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में एडमिशन ले सकते हैं और अगर बारहवीं के बच्चे हैं तो वो स्पेशल बैच में एडमिशन लेकर मात्र चौदह हजार पांच सौ रुपये में तैयारी कर सकते हैं। अगर हम ब्रांच की बात करें तो इनका ब्रांच पटना में बाजार समिति, कंकड़बाग तथा बोरिंग रोड में है। लाइब्रेरी से लेकर डाउट क्लासेस से लेकर तमाम जो आधुनिक तकनीक है वो सब कुछ वहां पर उपलब्ध है और इसके जरिए शिक्षक उसको वहां पर पढ़ाते हैं बच्चों को और बच्चों की पूरी तैयारी कराते हैं। तमाम जानकारी आपको अपने स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ऑफर जो है वो सीमित समय के लिए है, तो तुरंत कॉल कीजिए, बातचीत कीजिए और वहां पर जाकर के एडमिशन लीजिए। अब वापस आते हैं Chhapra की खबर पर। सबसे पहले अगर हम राहुल के बारे में बात करें तो जो दूसरा लड़का इस कांड में दुनिया को छोड़कर चला गया तो वह राहुल बेंगलुरु में बेंगलुरु में रह करके नौकरी करता था और बताया जा रहा है कि पंद्रह दिन पहले वह छुट्टी लेकर के अपने गांव वापस आया था और इसी दौरान उसके साथ यह घटना हुई और उसके बाद उसके परिवार की पूरी जिंदगी बदल गई है। इधर पुलिस ने ताबड़तोड़ छापेमारी करके तेरह उन लोगों को पकड़ लिया जो लोग सोशल मीडिया के माध्यम से अफवाह फैला रहे थे या किसी भी प्रकार से अफवाह फैला रहे थे या यादव तथा राजपूत करने में उनको बड़ा मजा आ रहा था। कहने का मतलब है कि पुलिस इतनी सख्त हो चुकी है कि अब अगर आपने थोड़ी सी भी लापरवाही की तो उन तेरह लोगों की सूची में आपका भी नाम आ जाएगा।
मौजूदा वक्त में मामला गृह मंत्रालय खुद देख रहा है और गृह मंत्रालय खुद सारण के एसपी और डीएम को हर समय निर्देश दे रहा है कि आपको क्या करना है, कब कैसे कार्रवाई करनी है। इन लड़कों को पीटने के आरोपियों में से अब तक पांच लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन मुख्य आरोपी विजय यादव अब भी पुलिस की पकड़ से बाहर है और वह कहां पर हैं, कैसे हैं, इसके बारे में किसी प्रकार की कोई जानकारी पुलिस को नहीं है। फिलहाल पुलिस सबसे ज्यादा इस बात पर ध्यान दे रही है कि किसी भी प्रकार से सोशल मीडिया पर कोई एक जाति का नेता बनकर किसी दूसरी जाति के बारे में बुरा ना बोले, और अगर ऐसा कोई कर रहा है तो पुलिस सबसे पहले उसको पकड़ रही है। मतलब कि कुल मिलाकर प्रशासन वहां पर सोशल मीडिया पर सख्त नजर बनाकर रख रही है और जो लोग सोशल मीडिया के माध्यम से अफवाह फैला रहे थे या कह लीजिए कि यादव और राजपूत कर रहे थे, ताबड़तोड़ छापेमारी करके उन तेरह लोगों को पुलिस पकड़ चुकी है। अन्य लोग भी रडार पर हैं, उनको भी पकड़ा जाना है। बाकी पुलिस बार बार कह रही है कि आप सोशल मीडिया पर कुछ भी मत लिखिए, एक जाति का नाम लेकर के उसके बारे में भला बुरा मत कहिए, क्योंकि ऐसा करना ऐसी परिस्थिति में बिल्कुल भी ठीक नहीं है और ऐसा करना किसी भी परिस्थिति में ठीक होता भी नहीं है। बाकी तेरह लोगों की ताबड़तोड़ छापेमारी के बाद से गिरफ्तारी, आरोपियों में से पांच आरोपियों की गिरफ्तारी और अभी मुख्य आरोपी की तलाश। आगे तमाम जो भी अपडेट आएगा, जो भी नई खबर आएगी, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम अपडेट्स के लिए जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।